investment तो सबको करना है, लेकिन करना कहाँ पर है ये आइडिया नहीं होता है। ऊपर से investment के इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल है कि हम कंफ्यूज रहते हैं। आइए चेक करते हैं investment के कौन से कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं और आपके लिए कौन सा बेस्ट है। हाल में चेक करें तो investment के बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि gold, real estate, FD, mutual funds, stocks. Mainly Bharat में gold और Real Estate लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं investment के लिए, क्योंकि ये फिजिकल एसेट है। फिजिकल एसेट का मतलब कि आप इसको अपने पास रख सकते हो, इसको आप महसूस कर सकते हो, इसको छू सकते हो, या हमेशा आपकी आंखों के सामने रहता है। दूसरे आते हैं पेपर एसेट्स, जैसे कि FD, RD, mutual funds और stocks. ये ऑप्शंस आपके पास फिजिकली नहीं रहते, लेकिन ये आपके पास इलेक्ट्रॉनिक तरीके से रहते हैं। चलिए एक एक करके बात करते हैं इन सब ऑप्शंस के बारे में। सोना किसे पसंद नहीं भाई, मुझे तो बिस्तर पर सोना और gold दोनों ही पसंद है। ये धातु सदियों से हमारे जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। gold के ऊपर अलग से डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट में लिखो gold. अब बात करते हैं Real Estate के बारे में। करीब 50 साल पहले तक Real Estate का ज़्यादा वैल्यू नहीं था। अभी के टाइम में इसको महत्व धीमे धीमे बढ़ता जा रहा है। जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे इसका वैल्यू बढ़ते जा रहा है। Real Estate अफोर्ड करना अब बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन ये एक अच्छा एसेट क्लास है। Real Estate को हम जल्दी एनकैश नहीं कर सकते, यही इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। अब बात करते हैं fd के बारे में। fd का फुल फॉर्म है फिक्स्ड डिपॉजिट। भारत में fd बहुत पॉपुलर ऑप्शन है investment के लिए। आज के टाइम में अगर हम fd का रिटर्न देखें तो 6 से 7% तक का रिटर्न मिलता है। पहले के टाइम में इसमें 12% तक का maximum रिटर्न मिला करता था। आज के टाइम में इसका वैल्यू बहुत ज़्यादा कम हो गया है। बैंक में fd करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। बैंक में जाओ, पैसा जमा करो और आपको सामने सर्टिफिकेट मिल जाएगा। और जब आपको पैसों की ज़रूरत हो तो सर्टिफिकेट जमा करो, आपको सामने पैसे मिल जाएंगे। ये इतना सिंपल है। अब बात करते हैं mutualfund के बारे में। mutualfund investment की दुनिया में एक उभरता हुआ ऑप्शन है, जो अब fd और rd की जगह लेता जा रहा है, क्योंकि इसमें आपको 12% से लेकर 18% तक का ईयरली रिटर्न मिल जाता है। Terms and condition apply. Mutual fund में आप SIP कर सकते हो और मिनिमम 500 रुपीज़ से आप शुरू कर सकते हो। जी हाँ, आपने सही सुना। कोई भी व्यक्ति कितना से भी कितना छोटा हो, वो 500 रुपीज़ से अपना investment शुरू कर सकता है मंथली।
अभी के टाइम में SIP RD की जगह लेता जा रहा है और लमसम investment FD की जगह लेता जा रहा है। अगर आपको म्यूचुअल फंड्स पर डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो कमेंट में लिखो MF। अब बात करते हैं stocks और shares के बारे में। स्टॉक और shares का नाम सुनते ही आपके दिमाग में 1992 स्कैम, सत्यम स्कैम, 2008 क्रैश, 2020 क्रैश, ये सब आपके दिमाग में आ रहा होगा। हाँ, ये सही है, लेकिन इतने सारे क्रैशेस के बाद भी ये एक investment ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा सही है। stocks में investment करने से पहले आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, पूरा रिसर्च करना पड़ता है, उसके बाद आप stocks पिक करके उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है या फिर आपके पास इतना नॉलेज नहीं है shares को पिक करने के लिए और उसका रिसर्च करने के लिए, तो mutualfund आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। अब इन सारे ऑप्शंस में आपको investment करने से पहले आपको एक अपना emergency fund तैयार करना चाहिए। emergency fund के
emergency fund के लिए आप FD का इस्तेमाल कर सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा सेफ ऑप्शन है और emergency fund आपको कभी भी काम में आ सकता है। emergency fund आपके पास होना ही चाहिए।
ये वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके हमको बता सकते हैं। लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.